सरल हृदय सम मंदिर नाही, सरल हृदय प्रभु राम समाही।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो सरस सरल हृदय हरि जाको, दर्शन देत राम निजता को।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो जहाँ जहाँ सरल सरलता देखी, नर नारायण समता देखी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
जय श्री राम। बोलो सत्य सरल श्री राम प्रभु की जय। भक्तों, आज आपको जो कथा सुनाने जा रहा हूँ, ये कथा एक सरल हृदय वाले, एक भोले भाले इंसान की है, भक्त और भगवान की है, गुरु शिष्य की है, चतुर और नादान की है। ऐसा सरल, ऐसा सीधा सादा भोला भाला इंसान जिसके भोलेपन और मासूमियत के आगे प्रभु श्री राम जी को सपरिवार सहित आना पड़ा और माता सीता को स्वयं उस भोले भाले भोला के लिए भोजन बनाना पड़ा। तो भक्तों, आइए भगवान और सरल हृदय वाले इंसान के मधुर मिलन की तरफ चलते हैं। बोलो जय श्री राम। रसोई के सामने पिता और दोनों पुत्र आसन के ऊपर भोजन के लिए बैठे हैं। बड़े भाई की औरत अपने पति और ससुर के लिए दो थाली में भोजन परोस के लाती है। पीछे से भोला की माँ एक थाली में ढेर सारा भोजन परोस के लाती है। देवर की थाली देख भाभी का चेहरा तमतमा जाता है। माँ खाना लेकर भोला के सामने रखती है। माँ के अलावा सभी का चेहरा तमतमाया हुआ लग रहा है।
सबकी निगाहें भोला की थाली की तरफ है। पांच आदमियों का भोजन अकेले भोला की थाली में परोसा गया है। हर किसी से अनजान भोला भोजन देख के खुश हो जाता है।
अम्मा, भैया और पिताजी का भोजन तो भाभी परोसती है, मेरे लिए तू ही क्यों थाली लेकर आती है? अम्मा, कभी मेरी भाभी को भी मेरी थाली परोसने का अवसर दे दे।
हम्म, कह तो ऐसे रहा है जैसे इस घर का खर्चा यही चला रहा हो।
भैया भाभी और पिताजी के रहते मुझे क्या चिंता काम धाम की, खाने देना मुझे।
कान खोल के सुन ले भोला, इस घर में रहना है तो काम धंधा करना पड़ेगा।
ये जो तू पांच पांच आदमियों का भोजन अकेले डकार जाता है ना, हम बड़ी मेहनत से कमा के लाते हैं।
और लाऊं कुछ बेटा?
अम्मा, चार रोटी और दे देना।
पूरी रसोई ला के रख दूं तेरे आगे? घर में और भी लोग भूखे बैठे हैं, पता नहीं पेट है कि कुआं।
बस भाभी बस, जब तक तेरे मुंह से चटपटी चटनी नहीं निकलती ना, पेट ही नहीं भरता। अब पेट भर गया।
अब चद्दर तान के सो जा घोड़े बेच के।
बहू, तू मेरे भोले को जली खोटी ना सुनाया कर, वो भी बराबर का हिस्सेदार है जायदाद में।
हिस्सेदार है तो अपने हिस्से का काम भी किया करे ना।
अब पता चलेगा तुम्हारा पाला भोला से है, भोला से।
हे भगवान, नास पीटे ने मेरा सर फोड़ दिया गिल्ली मार के।
इस निखट्टू को कोई काम धाम तो करना नहीं, दिन भर मटर गश्ती करता रहता है।
भाभी जी, घास मैं उठा लेता हूं, बस आप रूठिए मत।
आज फैसला होके रहेगा, या तो ये रहेगा घर में या मैं रहूंगी।
तू सही कह रही है, आज फैसला होकर ही रहेगा। दस दस आदमियों के बराबर खाता है और काम के नाम पे मुंह छुपाता है।
जा घर बढ़े रोज कटुताई, ता घर रहे नाही प्रभुताई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला था अति भोला भाला, मन मस्ती में रहने वाला।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो सांझ ढले जब बनी रसोई, भोला को पूछे नहीं कोई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
अम्मा तू खाना खा ले, मेरा पेट तो भाभी की बात सुन के ही भर गया।
आज के बाद इस घर में भोला रहेगा तो मैं चली जाऊंगी ये घर छोड़ के।
पिताजी, कल से ये इस घर में नजर नहीं आना चाहिए, मैं बता रहा हूं।
मैं तो चाहता हूँ ये पेटू आज ही घर से निकल जाए। ये पेटू अकेले दस आदमियों के बराबर खाता है।
क्यों निकल जाए, इसका भी हिस्सा है। घर में, बाग में, खेत में कहीं नहीं जाएगा मेरा बेटा।
फिर आप ही बना के खिलाओ इस पेटू को, दस बारह आदमियों के बराबर अकेला खाता है।
इससे तो अच्छा है कि बंटवारा हो ही जाए।
भोला था अति सरल स्वभावा, सुनि कटु वचन तुरत मुस्कावा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो सोवत छोड़ी पितारु माता, छोड़ी चला घर से सब नाता।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो जा पर प्रभु जी होत दयाला, भूखे पेट भी रहत निहाला।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला भाला भोला निश्चल निष्कपट रात में घर छोड़ के चला जाता है। अपनी धुन में पैदल चला जा रहा है। कभी कभी पेट पे हाथ फेर लेता है, फिर मुस्कुरा देता है। ख्यालों में देखता है खाना खा रहा है, माँ खाना परोस रही है। फिर भाभी का तमतमाता चेहरा नजर आता है, हंस देता है। भोला चलते चलते थक जाता है तो एक कुटी या मंदिर की दीवार से टेक लगा के बैठ जाता है। बैठे बैठे सो जाता है। जब प्रातः काल की पहली किरण उसके चेहरे पे पड़ती है तो आंखें खोलता है और देखता है कि वो किसी महात्मा के आश्रम में आ पहुंचा है। उठता है तो देखता है कि बड़े से मटके में पानी भरा है। लोटे से पानी निकालता है, मुंह धोता है, पानी पीता है। तभी उसकी नज़र महात्मा जी के ऊपर पड़ती है जो तखत पे बैठे माला फेर रहे होते हैं। पास में ही नीचे साधु चेलों की पंगत भोजन कर रही है। सबको भोजन करते देख भोला के मुंह में पानी आ जाता है। अपने पेट पे हाथ फेरता ललचाई नजरों से भोजन करते हुए संतों को देखता है। तभी महात्मा जी की नज़र भोला के ऊपर पड़ती है और महात्मा जी मुस्कुराते हुए,
तुम कौन हो? कहाँ से आए हो? भूख लगी है, भोजन करोगे? तुम्हारा नाम क्या है साधो?
गुरुजी, मेरा नाम भोला है।
आशाराम, आसाराम। आदेश गुरुदेव। ये भोला है, इसको पंगत में बिठा के भोजन करवा दो। जो आज्ञा गुरुदेव। चलो भोला, भोजन कर लो।
पंगत बैठ के भोजन पाए, खाता जाए खाता ही जाए।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो पूड़ी खीर साग और भाजी, पूछे संत भोला कहे हाजी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो पंगत पांच चली गई खाके, भोला मांगे और दो लाके।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
साधु संत गुरु और ज्ञानी, भोला को देखी हो ये हैरानी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो अन्नपूर्णा गुरु ढिंग आके, हाथ जोड़ बोली अकुला के।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो लाज रखे अब ऊपर वाला, शेष बचा नहीं एक निवाला।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
बोले गुरु कुछ और बना दो, भूखा है वो और खिला दो।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो उठा पेट भर भोजन पाके, बोला गुरु से शीश नवा के।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
गुरुजी, भोजन करके आत्मा तृप्त हो गई मेरी।
भोला, क्या तुम प्रतिदिन इतना ही खाते हो?
तुम करते क्या हो भोला?
गुरुजी, मैं कुछ भी नहीं करता हूँ। गुरुजी, क्या आपके आश्रम में रोज ही ऐसा भंडारा लगता है?
हाँ, प्रातः और साय इसी तरह से भोजन पाते हैं आश्रम के निवासी।
काम क्या करना पड़ता है गुरुदेव?
यहाँ पे राम नाम के सिवाय किसी के पास और कोई काम नहीं है। भोला, क्या सोच रहा है बेटा?
हे गुरुदेव, मुझे भी अपने चरणों में स्थान दे दीजिए, मुझको भी अपना शिष्य बना लीजिए गुरुदेव।
भोला, तुम चाहो तो यहाँ रह सकते हो, परंतु तुमको आश्रम के नियमों का पालन करना होगा, ये ध्यान रहे।
गुरुजी, मुझे सारे नियम स्वीकार हैं, बस आप मुझे अपना चेला बना लो गुरुदेव और इन चरणों में जगह दे दो।
भोला, हमारे आश्रम का नियम है सूर्य उदय से पहले स्नान करना, पूजा वंदना के पश्चात ही भोजन मिलता है यहाँ पर।
गुरुजी, मुझे स्वीकार है।
स्वीकार तो है भोला, परंतु आश्रम की साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना होगा।
मंजूर है गुरुजी, मुझे सब मंजूर है।
फिर तुम हमारे आश्रम में रह सकते हो। हाँ, अपने गुरु भाइयों से स्नेह रखना होगा।
गुरुजी, मुझे सब मंजूर है, बस एक बात पूछना चाहता हूं गुरुजी।
पूछो भोला।
गुरुजी, गुरुजी, रोज कितनी पंगत बैठती है भोजन करने के लिए?
पांच पंगत उठती है, आई समझ में? परंतु उनके लिए जो जीने के लिए भोजन करते हैं, उनके लिए नहीं जो भोजन के लिए जीते हैं। भोला, तू ऐसा क्यों पूछ रहा है बेटा?
<laughs> आप मुझे ना पांचों पंगत में बैठने की आज्ञा दे दीजिए गुरुदेव।
गुरुदेव, ये मानव नहीं महादानव है, महादानव। कृपा करके इसको आश्रम में रहने की आज्ञा मत दो, अन्यथा एक महीने का राशन चार दिन में चट कर जाएगा या दानव। भोला, तू जितना चाहे उतना भोजन कर सकता है।
हो कोई नहीं गुरुदेव समाना, हरहि तुरत गुरु संकट नाना।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
गुरु मंत्र दे शिष्य बनाया, भोला ने गुरु आशीष पाया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो प्रातः काल उठे नित भोला, बदल दिया गुरुदेव ने चोला।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो दोनों समय नित भोजन मिलता, चेहरा गया दिनों दिन खिलता।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
आश्रम के सब बोले साधु, भोला कौन बला है रे तू।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला से चेले चिढ़ते थे, मन में खार मैल रखते थे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो पांचों पंगत करता भोजन, गुरुदेव को करी अभिनंदन।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
एक दिवस स्नान से आया, देखी रसोई सिर चकराया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो चूल्हा जला न बना था भोजन, साधु संत कर रहे चिंतन।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला को अति भूख सताए, बारंबार रसोई जाए।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
गुरु संग लीन सभी चिंतन में, भोला का मन है भोजन में।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो डरते डरते भोला बोला, क्यों गुरुदेव जला नहीं चूल्हा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला, आज एकादशी है बेटा।
वो सब तो ठीक है गुरुजी, लेकिन आप ये बताइए कि भोजन क्यों नहीं बना? हर कोई चुपचाप बैठा माला फेर रहा है और वो अन्नपूर्णा जी भी दिखाई नहीं दे रही है।
आज एकादशी है।
वो तो आपने बता दिया गुरुजी, परंतु भोजन क्यों नहीं बना आज? भूख के कारण मुझे तो चक्कर आ रहे हैं गुरुजी।
भोला, अभी तुम नए नए आए हो इस आश्रम में, इसीलिए तुम्हें पता नहीं चला कि एकादशी के दिन आश्रम में भोजन नहीं बनता है, सबको उपवास रखना होता है।
क्या उपवास, वो भी पूरे दिन का?
हाँ भोला, अब कल प्रातः ही भोजन की व्यवस्था होगी। माला लेके किसी कोने में बैठकर अंतर मन में राम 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 जपो बेटा। <laughs> भोला, क्या तुम भगवान के नाम पर एक दिन का उपवास नहीं रख सकते हो?
क्या एक दिवस? गुरुजी, अगर थोड़ी देर में भोजन नहीं मिला तो मेरे प्राण संकट में आ जाएंगे।
देख भोला, आज भोजन नहीं मिलेगा क्योंकि एकादशी के दिन रसोई नहीं बनाई जाती है हमारे आश्रम में।
गुरुजी, कोई कृपा करके व्यवस्था करवा दीजिए मेरे लिए।
तू एक काम कर, अन्नपूर्णा से थोड़ा आटा, थोड़ी आलू, भाजी, तेल, मसाला, लकड़ी आदि ले ले और जाके नदी के किनारे टिक्कर बना के खा के आ जा।
<laughs> उत्तम गुरुजी, अति उत्तम।
अन्नपूर्णा, अन्नपूर्णा,
आदेश गुरुदेव।
अन्नपूर्णा, भंडारे में से आटा, तेल, मसाला, आलू, बैंगन, टमाटर आदि जो जो भोला बोले ना, इसको बांध के दे दे। बेचारा नदी के किनारे जाके टिक्कर बना के खा लेगा।
क्यों गुरुदेव, एक दिन का व्रत नहीं रख सकता क्या ये भोला?
भोला भाला है, बच्चों जैसी बुद्धि है इसकी। जा, इसके लिए सामान की पोटली बना के ले आ।
अन्नपूर्णा बहन, आलू टमाटर थोड़ा ज्यादा ही लेकर आना, क्योंकि भूख कुछ ज्यादा ही तंग कर रही है। और और अन्नपूर्णा जी, थोड़ा आटा ज्यादा ही डाल देना। गुरुदेव आपकी जय हो, जय हो गुरुदेव की।
भोला, जब भोजन बन जाए तो पत्तल में पहले परोस के भगवान को भोग लगाना, और हाँ, भगवान के भोग लगाने के पश्चात ही भोजन करना भोला।
जैसी आज्ञा गुरुदेव। मैं सबसे पहले श्री राम को भोग लगाऊंगा, उसके बाद ही भोजन ग्रहण करूंगा प्रभु।
हो भोला धरे पोटली सिर पे, पहुंच गया गंगा के तट पे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
देख एक तरु वृक्ष की छाया, भोला मन में अति हर्षाया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो झटपट भोजन लगा बनाने, भोजन बना के बैठा खाने।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो आई याद उसे गुरुबानी, भोग लगे बिन पीना न पानी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
पत्तल ऊपर भोग सजा के, यूं बोला वो भजन सुना के। मेरे राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके भोजन का भोग लगाओ ना।
मेरे राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके भोजन का भोग लगाओ ना।
राजा राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके टिक्कर का भोग लगाओ ना।
राजा राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके टिक्कर का भोग लगाओ ना।
हो थक गया भोला भजन को गा के, कोई भी आया नहीं वहाँ पे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
ये गुरुजी ने मुझे कैसे झंझट में डाल दिया। भोजन तैयार है, भूख बेकरार है, खा नहीं सकता। ना जाने कब आएंगे प्रभु राम जी। बिना भोग लगाए मैं भोजन ही नहीं कर सकता हूं। भोला, ये तू क्या करने जा रहा है? गुरुजी की आज्ञा की अवहेलना करने जा रहा है। प्रभु, मुझे नहीं मालूम कि आपको भूख लगी है या नहीं, परंतु जल्दी नहीं आए ना तो मैं अपने प्राण त्याग दूंगा। इसे धमकी मत समझना, हम सच कह रहे हैं। हमने तो सिर्फ दो लोगों के लिए भोजन बनाया है, सारा खाना तो यही खा जाएंगे और मैं तो भूखा ही रह जाऊंगा। ये गुरुजी ने कहां फंसा दिया मुझे? ये तो बड़ा तगड़ा मसला खड़ा हो गया सामने।
भोला, भोला, हमें भोजन के लिए बुलाकर तुम कहाँ खो गए?
भोला, हमको भोजन नहीं कराओगे क्या?
प्रभु जी सीधी सी बात सुन लो। <laughs> गुरुजी ने कहा था कि प्रभु को भोग लगाए बिना भोजन मत करना। मैंने तो केवल दो ही आदमियों के लिए भोजन बनाया है और दो तो आप ही हो गए। मैं क्या भूखा रह जाऊं?
तो ठीक है, हम जा रहे हैं, तुम भोजन कर लो।
ऐसे कैसे चले जाओगे प्रभु जी? मैं गुरुजी को क्या जवाब दूंगा?
तो फिर हमको भी भोजन दो ना भोला।
देना क्या, दो पत्तल में भोजन परोस रखा है, खा लो। मुझे तो भूखा ही रहना है। आप भोग लगाओगे तो भी और भोग नहीं लगाओगे तो भी।
वाह, क्या उत्तम भोजन बनाया तुमने भोला।
हो सीता राम जी भोग लगावे, मन में मंद मंद मुस्कावे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला मन में सोचे विचारे, राम सिया की सूरत निहारे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला की कुछ समझ न आवे, पल पल उसको भूख सतावे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोजन करके चले रघुराई, संग में चली जानकी माई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला सोच रहा था बैठा, पी गया पानी वो दो लोटा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो सोच रहा था मन के भीतर, चट कर गए दोनों सब टीकर।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भूखे पेट लौट के आया, गुरुदेव से व्यथा सुनाया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
सुन करके भोला की वाणी, मुस्काए तब गुरुवर ज्ञानी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो गुरुवर लगे सोचने मन में, कमी रह गई है भोजन में।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो बोले गुरुवर मधुरस वाणी, पीले भोला शीतल पानी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला गुरु पे अति खिसियाया, गुरु को सारा भेद बताया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो एक आएगा कहा आपने, दो दो आ गए मेरे सामने।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो प्रभु श्री राम जानकी माता, उनको भूखा क्यों लौटाता।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
सारे हंसने लगे भोला पर, लगे उड़ाने हंसी वहाँ पर।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो नहीं विश्वास हुआ भोला पर, बात टाल दी गुरु ने हंस कर।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भूखे पेट सो गया भोला, भोला ने फिर कुछ नहीं बोला।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
गुरुदेव ने पता नहीं किस प्राणी को पाल लिया है, खाए जा रहा है खाए जा रहा है, बस खाए जा रहा है।
ये तो राशन का भंडार ही खाली कर देगा हमारा।
पता नहीं गुरुदेव ने इसको क्यों रख लिया आश्रम में।
पहले जी भर भोजन कीन्हा, दो लोटा फिर पानी पीना।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोजन करके भोला भाला, हाथ उठा ली कंठी माला।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो बैठ गया आसन के ऊपर, राम नाम जपे मन के भीतर।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
बीते कुछ दिन इसी तरह से, पुण्य एकादशी आ गई फिर से।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला, भोला।
आज्ञा गुरुदेव।
भोला बेटा, आज पुनः एकादशी आ गई है।
गुरुजी, ये एकादशी क्यों आ जाती है बार बार?
आज भी रसोई में भोजन नहीं बनेगा।
गुरुजी, आज कम से कम तीन आदमियों की सामग्री दिलवाना। पिछली बार एक की जगह दो आ गए थे और मैं भूखा ही रह गया था।
अन्नपूर्णा, अन्नपूर्णा, भोला को आज तीन आदमियों का राशन दे दे। आटा, भाजी, नमक, मसाला, तेल, कम ना पड़ जाए बेचारे को। दे दे, जो जो ये बोलता है सब दे दे।
गुरुजी, मैं जानबूझ के इतना थोड़ी ना खाता हूँ, क्या करूँ, मेरी भूख ही नहीं मिटती।
कोई बात नहीं भोला, तुझे जितना सामान चाहिए सब ले जा। प्रभु जी को भोग लगाए बिना भोजन मत करना भोला।
जो आज्ञा गुरुदेव, बस ये ना हो कि इस बार भी उनकी संख्या बढ़ जाए।
हो भोला भूख से था अकुलाया, लेकर गठरी तट पर आया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोजन की कर ली तैयारी, भोला काट रहा तरकारी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
झटपट भोजन लगा बनाने, आएंगे प्रभु भोजन पाने।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो पत्तल तीन में भोज परोसा, चारों ओर तब उसने देखा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो हाथ जोड़ के ध्यान लगा के भोला बोला भजन ये गा के। मेरे राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके भोजन का भोग लगाओ ना।
मेरे राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके भोजन का भोग लगाओ ना।
राजा राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके टिक्कर का भोग लगाओ ना।
राजा राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके टिक्कर का भोग लगाओ ना।
गुरुदेव गुरुदेव, ये किस संकट में डाल दिया आपने मुझको। आज भी भूखा ही रहना पड़ेगा लग रहा है। <laughs> आज दो की बजाय तीन आ गए। इनके कुंडे में सब ऐसे ही करते हैं क्या? एक को बुलाओ तो दो आते, दो को बुलाओ तो तीन आते। ये कैसे प्राणी है गुरुदेव?
भोला, अब हमको भोजन के लिए बुलाकर स्वयं रूठ गए।
अरे भोला, क्या हो गया? आज तुम रूठे रूठे क्यों लग रहे हो?
आप लोगों को इससे क्या फर्क पड़ता है? तीन पत्तल में भोजन परोस रखा है और आए भी तीन ही व्यक्ति हो। लगाओ भोग लगाओ, मुझे तो भूखा ही रहना है।
भोला, हमको बड़ी जोर की भूख लगी है।
तो रोका किसने आपको? भोजन करो ना। रुको रुको, पहले ये बताओ कि ये भाई साहब कौन है जो आपके साथ आए हैं?
ये मेरे छोटे भाई लक्ष्मण हैं। पिछली एकादशी पे जो तुमने स्वादिष्ट भोजन कराया था ना, हमने उस भोजन की प्रशंसा लक्ष्मण जी से कर दिया था। बस भोला, तभी से मैं एकादशी की प्रतीक्षा कर रहा था कि कब तुम्हारे द्वारा स्वादिष्ट भोजन करने को मिलेगा।
भंडारा खोल रखा है क्या मैंने? अच्छा चलो तीनों जने भोजन कर लो। मेरे गुरुजी का आदेश है कि पहले घर आए मेहमान को भोजन कराना चाहिए, उसके बाद भोजन करना चाहिए।
राम लखन सिया भोजन पावे, मन ही मन तीनों मुस्कावे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला है मुँह फेरे बैठा, आज रहूंगा फिर मैं भूखा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोजन कर तीनों ही प्राणी, बोली सिए माता मृदुवाणी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला, इतना सुंदर, इतनी स्वादिष्ट रसोई तुम कैसे बना लेते हो?
भोला, तुम्हारे हाथ का बना स्वादिष्ट भोजन करके आनंद आ गया। सारा भोजन तो हमने समाप्त कर दिया, अब तुम क्या खाओगे भोला?
अब जले पे नमक तो छिड़को मत आप लोग। आपने भोजन कर लिया ना, अब जाओ, अब जाओ यहाँ से। हे माता श्री, अब प्रस्थान कीजिए। अगली बार कितने लोग आओगे बस ये बता दीजिए।
भोजन करके चले रघुराई, लक्ष्मण हर्षित सिया मुस्काई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला लौट के वापस आया, गुरुजी को सब हाल बताया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो बात टाल दी गुरु ने हंस कर, नहीं विश्वास हुआ भोला पर।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला हार गया समझा के, हाथ जोड़ और कसमें खा के।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो गुरुजी को हुई अति हैरानी, बोले संत शिरोमणि ज्ञानी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला, अगर तुमको भोजन कम पड़ जाता है तो आटा, तेल, भाजी, मसाले की मात्रा और बढ़ा देता हूँ, बोलो।
गुरुदेव, मुझे तो भोला के ऊपर शंका होने लगी है।
मुझे भी कुछ ऐसा ही लग रहा है गुरुदेव।
हाँ हाँ, आप लोग सच कह रहे हैं, मैं ही झूठ बोल रहा हूँ। बस मेरी बात पे तो किसी को विश्वास ही नहीं हो रहा है। तीन लोग आए थे भोजन करने के लिए।
भोला, तू बड़ा भोला है रे, बड़ा भोला है।
घर पे मेरी माँ के सिवा किसी को मेरी बात पर विश्वास ही नहीं था, और यहाँ भी कोई सुनने के लिए राजी नहीं है। सबके सब मेरी हंसी उड़ा रहे हो।
हो संत हृदय जस शीतल सरिता, दुख हरता गुरु है सुख करता।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला कामन रखने खातिर मान गए भोला की आखिर।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो पढ़त रामायण बाचत गीता, पुनः मास एक फिर से बीता।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो फिर से वही एकादशी आई, भोला की बुद्धि चकराई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला सोच रहा निज मन में, आज कमी ना हो भोजन में।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो सोच में डूबा पास गुरु आया, निज मन व्यथा उन्हें समझाया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
गुरुजी आज हर सामान दुगना दुगना दीजिएगा, ना जाने आज कितने लोगों को लेकर आ जाए। ऐसा ना हो कि आज भी भूखा ही रह जाऊं मैं। हाँ
ठीक है भोला, आज सारा सामान दुगना ही मिलेगा तुमको। अन्नपूर्णा, आज भोला को हर सामान अधिक से अधिक मात्रा में दे दो, बेचारे को कम पड़ जाता है।
जो आज्ञा गुरुदेव।
आप धन्य हैं गुरुदेव, आप धन्य हैं।
भोला, आज लकड़ियां नहीं मिलेंगी।
क्यों अन्नपूर्णा बहन, आज लकड़ियां क्यों नहीं मिलेंगी?
वो इसलिए कि रसोई में लकड़ियां समाप्त हो चुकी हैं।
जंगल में लकड़ियों की कमी है क्या? जा बीन लेना जंगल में।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, चलता हूँ, बड़ी भूख लगी है। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि ये एकादशी क्यों आ जाती है बार बार।
ना जाने क्यों मुझे भोला के ऊपर शंका सी हो रही है। गुरुदेव, कहीं ये राशन बेच तो नहीं देता रास्ते में जाके? यह कहना कठिन है, परंतु आज मैं स्वयं जाकर देखना चाहता हूं कि सत्य क्या है, असत्य क्या है।
हो सर पर ला दे भोज गठरिया, भोला चला जंगल की डगरिया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
मन में थी खुशहाली छाई, गुरुजी ने कृपा बरसाई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो आज मिलेगा भोजन पूरा, नहीं रहेगा पेट अधूरा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो आ पहुंचा तरवर के नीचे, गठरी उतार बैठ गया नीचे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भक्तों, भोला भोजन की सामग्री वाली गठरी उतार के नीचे रख देता है। आज उसका मन प्रफुल्लित हो रहा था, क्योंकि आज उसे आवश्यकता से अधिक राशन दिया था गुरुदेव ने। परंतु क्यों दिया था? भोला को आजमाने के लिए दिया था। आज गुरुदेव जी चोरी छिपे आने वाले थे, ये देखने के लिए कि भोला सच कहता है या फिर सामान बनियों को बेच देता है। गुरुदेव अपने आश्रम से चल पड़े हैं। उधर भोला गठरी खोलता है, भाजी काटने के लिए जैसे ही उठाता है कुछ सोचने लगता है। फिर ज्यों का त्यों रख के चुपचाप पेड़ की ओट लगा के बैठ जाता है और स्वयं ही विचार विमर्श करने लगता है।
ना जाने आज कितने लोग आने वाले हैं, इनका कुछ पता ही नहीं चलता।
पहले दो फिर तीन, इस बार ना जाने पूरे कुंडवे को ही बुला लावे। अच्छा भोजन कराया मैंने इनको, ये कमाल मेरे इन हाथों का है। मैंने इतना स्वादिष्ट भोजन जो बनाया था, तभी तो प्रभु जी स्वयं मेरे भोजन की प्रशंसा करते हैं। पता नहीं कितने लोगों से मेरे भोजन की प्रशंसा की होगी। अब तो उनको देखने के बाद ही भोजन बनाऊंगा और लकड़ियां भी तभी इकट्ठी करूंगा। पता नहीं आज कितने लोग आ जाएं।
मेरे राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके भोजन का भोग लगाओ ना।
मेरे राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके भोजन का भोग लगाओ ना।
राजा राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके टिक्कर का भोग लगाओ ना।
राजा राम आओ ना, सिया राम आओ ना, आके टिक्कर का भोग लगाओ ना।
आओ आओ आओ। सोच रहे होंगे कि आज फिर से भोजन बना के रखा होगा, आते ही डकार लोगे। मेरा नाम भी भोला है, भोला। आज पता चलेगा कि भोला भोला नहीं है। आओ आओ, गली मोहल्ले में कोई और बचा हो तो उसको भी बुला लाओ। तो तुम ही हो भोला, जिसने हमारे प्रभु को स्वादिष्ट भोजन कराकर हमसे छीन लिया है। प्रभु जी, मेरे हाथ के बने भोजन का डंका कहाँ कहाँ पीट कर आए हो, बता दो। भोला, हमारे बड़े भैया और माता सीता तुम्हारे भोजन की बड़ी प्रशंसा करते हैं।
हमसे रहा नहीं गया, सो हम भी भोजन का स्वाद लेने चले आए। भोला, क्या बात है, आज पत्तलें नहीं लगी हैं?
भोजन परोस के दो ना हमें।
भोला, हम तुम्हारे हाथ का भोजन पाने के लिए ललायित हो रहे हैं। आप सबने मुझे मंद बुद्धि समझ लिया है क्या? बहुत चालाक हूं मैं। <laughs> मैं देखना चाहता था कि आज कितने लोग आने वाले हैं, इसीलिए मैंने आज कुछ बनाया ही नहीं।
क्यों भोला, आज भोजन क्यों नहीं बनाया तुमने?
लगी लगी हृदय पर ठेस लगी। ठीक इसी तरह मेरे हृदय पर भी ठेस लगी थी। जब मैंने एक को बुलाया तो दो आ गए, और दो को बुलाया तो तीन आ गए, और आज पूरा कुनबा ही आ गया।
तुम्हारे निमंत्रण के लिए घर से हम कुछ भी खा के नहीं चले थे।
ये रहा भोजन का सामान, ये रहे बर्तन, और वो रहा जंगल। स्वयं जाओ और लकड़ियां लेकर आओ, स्वयं बनाओ, स्वयं खाओ। भोला आज कुछ नहीं करेगा।
बर्तन मांज रहे हनुमाना, प्रभु श्री राम करें स्नाना।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भरत शत्रुघ्न लकड़ी लाए, मात जानकी आग जलाए।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो लक्ष्मण भ्रात काट रहे भाजी, चूल्हा फूके मात सिया जी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
प्रभु श्री राम नहा कर आए, भोलहि देख तुरत मुस्काए।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला बैठा गाल फुलाए, प्रभु श्री राम पास में आए।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला से बोले रघुराई, बोलो क्यों रूठे हो भाई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला बोला आंख दिखा के, भूज बनाओ स्वयं ही जाके।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो आज भी मैं भूखा रह लूंगा, गुरुजी से सब कुछ कह दूंगा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो अन्नपूर्णा संग गुरुजी, आ पहुँचे तत्काल गुरुजी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
गुरुजी का मन शोक में डूबा, देखी रहे कुछ अलग अजूबा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला किससे बोल रहा है, बात बात क्यों तोल रहा है।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो भोला बोले चुप हो जावे, कबहू हंसे कबहू मुस्कावे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
गुरुदेव, भोला पगला गया है क्या? यहाँ और कोई तो है ही नहीं, फिर ये किससे बात कर रहा है?
यही समझने का प्रयास कर रहा हूं मैं। यहाँ तो इसके अलावा और कोई भी नहीं है, फिर ये किससे बात कर रहा है?
गुरुजी, कहीं भोला के ऊपर भूत प्रेत का साया तो नहीं है? शायद इसलिए इतना खाता है ये।
सीता जी की बनी रसोई, खाने की सोचे हर कोई।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो पत्तल बाटी रहे हनुमंता, परोस रहे भोजन रघुवंता।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो पंगत लगी तरवर के नीचे, भोला बैठा अखियां मीचे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न, पंगत बैठी पा रहे भोजन।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो मात सिया भोला को जिमावे, हनुमत देखी देखी हर्षावे।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
भोला, भोजन कैसा बना है?
यदि आज मैंने भोजन बना लिया होता तो इतना स्वादिष्ट, इतना उत्तम भोजन मुझे कहाँ मिलता। मैं इतने स्वादिष्ट भोजन से वंचित रह जाता। यदि मेरे गुरुदेव होते तो ये सब देखकर कितने प्रसन्न होते। <laughs> तुम्हारे गुरुदेव तो आज के दिन उपवास रखते हैं, क्यों भोला? मेरी तो समझ में नहीं आता कि गुरुजी ऐसा क्यों करते हैं। मुझको बोला, भोला जब तक भगवान भोग ना लगा लें तब तक भोजन मत करना, और स्वयं उपवास रखते हैं। गुरुदेव, ये क्या कर रहे हैं आप? मुझ जैसे पेटू भुक्कड़ को पाप का भागी क्यों बना रहे हैं?
भोला भोला, अरे तेरे भोलेपन ने तो तुझको बहुत बड़ा संत बना दिया रे। आज तू साक्षात प्रभु श्री राम, माता सीता, पवन पुत्र हनुमान, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न जी के साथ बैठ के भोजन कर रहा है और मैं निबुद्धि अभिमानी कुछ देख भी नहीं पा रहा हूँ। भोला भोला, तू बहुत बड़ा संत हो गया रे।
भोला, प्रभु श्री राम से कहकर हमें भी उनके दर्शन करवा दे।
भोला, प्रभु श्री राम जी से कहकर हमें भी दर्शन करवा दे, हमें भी दर्शनों का अमृत पान करवा दे। भोला भोला भोला, मेरी विनती है तुझसे, प्रभु श्री राम से कहकर दर्शन करवा दे भोला।
हो द्रवित हुए राम रघुराया, आशीष हेतु हाथ उठाया।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
दिव्य दृष्टि दोनों को दीन्हा, दोनों ने प्रभु दर्शन कीन्हा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो देखी छटा गुरुदेव वहाँ की, अति पावन अति सुंदर झांकी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो खड़े सामने राम और सीता, हनुमत संग तीनों भ्रात पुनीता।
राम सिया राम सिया जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
बोले गुरु तू धन्य है भोला, आज से गुरु तू मैं तेरा चेला।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो हाथ जोड़ी दंडवत कीन्हा, सुखदेव अविनाश आशीष लीन्हा।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हे संत शिरोमणि भक्तराज, हमारा दर्शन अत्यंत दुर्लभ है। हमको वही पा सकता है जो सरस हो और सरल हो।
हो सरल हृदय सम मंदिर नाही, सरल हृदय प्रभु राम समाही।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
सरस सरल हृदय हरि जाको, दर्शन देत राम निजता को।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
हो जहाँ जहाँ सरल सरलता देखी, नर नारायण समता देखी।
राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम।
बोलो राजा रामचंद्र भगवान की जय।